Hello friends, welcome to our channel. दोस्तों, आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारी बताऊंगा कि आप अपने जो आपका गैस सिलेंडर है उसमें आपकी Subsidy आ रही है या नहीं, आप ऑनलाइन कैसे अपने मोबाइल में चेक कर सकते हैं आसानी से। दोस्तों, चाहे आपके पास भारत गैस यूज़ कर रहे हों, चाहे आप एचपी गैस वाले हों या आप इंडियन इंडियन गैस वाली कंपनी का सिलेंडर यूज़ कर रहे हों, आप किसी भी कंपनी का सिलेंडर यूज़ कर रहे हों, आप आसानी से अपने मोबाइल में अपनी जो Subsidy मिलती है उसे ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और उस ब्राउज़र में आपको माई LPG टाइप कर देना है।
जैसे ही हम माई LPG टाइप करेंगे तो हमारे सामने जो रिजल्ट आएगा, इस पर my L P G dot in पर हमें क्लिक कर देना होगा। जैसे हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हम एक वेबसाइट पर आ जाएंगे, जिसमें हमें यहाँ राइट साइड में तीन सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं, भारत गैस, एचपी, इंडियन। जिस इनमें से आपका जो भी कंपनी का गैस सिलेंडर है आप उसे क्लिक करेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ मेरे पास एचपी का है तो मैं एचपी का आपको यहाँ बता रहा हूँ कि इसमें आप Subsidy ऑनलाइन कैसे चेक करेंगे कि आपके पास कितनी Subsidy आई है, कब आई है। और वो दोस्तों, एचपी और भारत गैस दोनों की प्रोसेस सेम है। मैं आपको यहाँ एचपी की बता दे रहा हूँ और इंडियन की इसके बाद मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए मैं इस पर एचपी पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर जैसे हम दोस्तों क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें से हमें ये दोस्तों आप राइट साइड में ऊपर की तरफ ये दिखाई दे रहा होगा आपको साइन इन और न्यू यूज़र। अगर आपका पहले ही आप रजिस्टर हैं तो आप यहाँ साइन इन कर सकते हैं और नहीं है तो आपको न्यू यूज़र पर क्लिक करना होगा। न्यू यूज़र पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमसे इसको इसमें कोई ज़रूरी डिटेल्स पूछेंगे, जैसे कि आपका स्टेट्स, आप यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं, आप किस स्टेट से हैं, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूटर आ जाएगा आपके सामने, उसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको कंज्यूमर नंबर डालना होगा और इधर कैप्चा डालकर आपको मोबाइल नंबर डालना होगा जो आपके गैस एजेंसी में रजिस्टर्ड है, और यहाँ आपको कैप्चा डालना होगा और प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। तो आप नया रजिस्टर नया रजिस्ट्रेशन इसमें कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ रजिस्टर नहीं करना है, मैं आपको बता रहा था। अब मैं इस पर साइन इन कर लेगा हूँ, साइन इन पर जाता हूँ। जैसे ही मैं साइन इन पर क्लिक कर देता हूँ तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होता है, जिसमें हमें वही एंटर ईमेल, मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी डालना है जो हमने रजिस्ट्रेशन के वक्त इसमें डाली थी। तो यहाँ मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ।
जैसे हम मोबाइल नंबर अपना एंटर कर देंगे तो यहाँ हमें जैसा ये कैप्चा दिख रहा है उसको हमें कैप्चा भी हमें एंटर करना है। दोस्तों एक बात याद रखिएगा, जैसा इसमें कैप्चा दिखाई दे रहा है आपको वैसा ही करना है। जो स्मॉल लेटर दिए हैं उनको स्मॉल, और जो कैपिटल में दिया हो उनको कैपिटल, और जो डिजिट दिए हैं उनको डिजिट में आपको करना है। अब हम इस पर लॉगिन पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों हमारे सामने जैसे हमने कैप्चा एंटर किया तो हमारे सामने हमसे ये पासवर्ड पूछ रहा है, जो हमने रजिस्ट्रेशन के वक्त हमारा पासवर्ड बनाया था वो हमें पासवर्ड डालना है। यदि आपको नहीं पता आपका पासवर्ड तो आप फॉरगेट पर क्लिक करके न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। मेरे को यहाँ पासवर्ड मेरा पता है तो मैं यहाँ अपना पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। जैसे हम पासवर्ड एंटर कर देंगे तो हमारे सामने सारी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं, जो मेरी गैस एजेंसी में एचपी का सिलेंडर यूज़ करता हूँ उसमें जिस नाम से रजिस्टर्ड है वो आ गया, मोबाइल नंबर, आधार नंबर, यहाँ सब कुछ दिया हुआ है, डिस्ट्रीब्यूटर कोड, डिस्ट्रीब्यूटर नेम। इस पर हम जैसे ओके कर देंगे। अब अब हमें यहाँ पर चेक करना है कि हमारी Subsidy कितनी आ रही है या कितनी आई है या कब आई है या नहीं आई है, तो हमें बस चेक करना है। तो अब यहाँ हम लेफ़्ट साइड में जो जाएंगे, यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है view cylinder booking history subsidy transfer, इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पर क्लिक कर देंगे दोस्तों तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें हमारे Subsidy से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो होने लगेगी। आप यहाँ देख सकते हैं ये मैंने कब ऑर्डर किया था वो डेट दी गई है, ऑर्डर रेफरेंस नंबर दिया गया है, ऑर्डर नंबर ऑफ सिलेंडर दिए गए हैं, स्टेट दी गई है, डेट दी गई है, कैश मेमो दिया गया है। और यहाँ आप देख सकते हैं अमाउंट मेरे लिए कितना Subsidy मिला है, तो यहाँ आप देख सकते हैं जो Subsidy दी गई है वह आप चेक कर सकते हैं कितनी आपकी Subsidy आई है। और यहाँ साथ ही आपके किस बैंक अकाउंट में आ, आपकी Subsidy पहुँची है, तो यहाँ बैंक का आपका नाम भी दिया हुआ है। इस तरह से आप अपनी Subsidy ऑनलाइन आपके मोबाइल में आसानी से चेक कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही आप इसमें अगर आपका आधार नंबर लिंक नहीं है तो आधार भी यहाँ से आप लिंक कर सकते हैं। यहाँ नीचे वाले लेफ़्ट साइड में आधार ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करके आप वह भी कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ मैं आपको Subsidy चेक करना बता रहा हूँ तो यही बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं बात करता हूँ कि ये तो हुई दोस्तों एचपी और भारत गैस सिलेंडर के बारे में जानकारी। अब हम इंडियन गैस के बारे में जानकारी जानते हैं कि आपको उसमें क्या करना होगा। तो इंडियन पर अगर आप इंडियन का सिलेंडर यूज़ करते हैं तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आप कई मेनू देख सकते हैं। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको यहाँ गिव your feedback online इस पर क्लिक करना होगा। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होगा।
जिसमें हमें पूछ रहा है कि आप क्या करना है। अब हमें इस पर LPG पर क्लिक करना होगा। जैसे हम LPG
हमारे सामने एक पॉपअप विंडो ओपन होगा जिसमें हमें LPG Subsidy टाइप कर देना होगा।
Subsidy LPG Subsidy मैंने यहाँ टाइप कर दी है। टाइप करने के बाद मैं प्रोसीड पर क्लिक कर दूँगा तो हमारे सामने और मेनू ओपन हो जाएंगे, जिसमें हमको अब इसमें नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आना है और Subsidy रिलेटेड पहल पर क्लिक करना होगा। अगर आप इंडियन गैस का सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ, अब ये हमने जैसे कि Subsidy रिलेटेड पहल पर क्लिक किया तो इसकी सब कैटेगरी ओपन हो गई है, जैसे कि subsidy not received, Aadhaar linking issue, Aadhaar card related issue. तो यहाँ हमें Subsidy चेक करना है तो Subsidy not Received पर हम क्लिक कर देंगे और इस पर हम ऐसे ही क्लिक करेंगे तो इस पर हमें जो नंबर हमारा रजिस्टर है मोबाइल नंबर वह एंटर करना होगा, या आपके पास LPG की जो सत्रह डिजिट की आईडी है उसे यहाँ आप एंटर करके आपका जो Subsidy आई है, कितनी आई है कितनी नहीं आई है, वो आप यहाँ आसानी से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं hindi tips & solution पर इम्पोर्टेंट वीडियो लाता रहता हूं। और वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching. जय हिंद।